Hello everyone, welcome to Success Classes. I am Gaurav Soin और आप सभी के सामने आज एक इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ मैं हाजिर हूँ। और ये इंपॉर्टेंट वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ because बहुत से सब्सक्राइबर्स अक्सर मुझसे टेलीग्राम में या फिर यूट्यूब पे पूछते रहते हैं कि सर हम इस यूनिवर्सिटी से अपनी Phd करना चाहते हैं, ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी कैसी है या ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी कैसी रहेगी या कौन सी अच्छी यूनिवर्सिटी है जहाँ से हम अपनी Phd प्रोग्राम परस्यू कर सकते हैं। तो पहली चीज़ तो मैं ये बता दूँ कि मैं, मेरे पास अभी वो हक नहीं है कि मैं किसी को रैंक कर सकूँ कि ये अच्छी है या ये बुरी है, बट हाँ, इस वीडियो से आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको किस दिशा पे जाना है, आप किस चीज़ को देखो और उसको देखने के बाद you can analyse कि आपकी जो यूनिवर्सिटी जो आप चूज़ कर रहे हो या आपके अंदर जो ये प्रश्न है कि कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी है, उसका आपको जो है करेक्ट रैंकिंग और करेक्ट सॉल्यूशन पता चल जाएगा। So I am going to tell top hundred universities for PhD in India. ये मैं अलग-अलग सब स्ट्रीम की बताऊंगा, बस आपको एंड तक ये वीडियो देखनी है। Before that I would like you all to subscribe my YouTube channel Success Classes and hit the bell icon for latest updates. You can also visit our website research P H D dot in on regular basis, जिसमें हम जो ऊपर आपको ये सेक्शन दिख रहा है PhD एंड रिसर्च, जिसमें हम लोग टाइम टू टाइम बेसिस पे जो भी रिसेंट PhD एडमिशन नोटिफिकेशंस होती हैं वो आपको अवगत उसके बारे में करवाते रहते हैं। करियर कॉर्नर में हम जो है जो अभी recent assistant professors, associate professors या प्रोफेसर्स के जो भी अभी रिसेंट रिक्रूटमेंट चल रहा होता है या वैकेंसीज आई होती हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो, वो हम करियर कॉर्नर सेक्शन में अपडेट करते रहते हैं। आप नीचे नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको जो है वो यूनिवर्सिटीज़ जो कि you know PhD admission program जिन्होंने ओपन किया हुआ है तो वो सब आपको पता चलते जाएंगे। डेली क्विजेज आते हैं जो कि I think आप सभी को देने चाहिए, because इससे हमारी काफ़ी हद तक जो रिसर्च की नॉलेज है वो ब्रशअप हो जाती है। हम अक्सर जैसे जैसे हम पढ़ाई से जो है दूर जाते जाते वैसे वैसे हमारी जो you know knowledge है वो थोड़ी थोड़ी उसमें धूल जमती रहती है, तो आप उसको वापस से रिफ़्रेश कर सकते हो बाय गिविंग रेगुलर क्विजेज। और इसमें जो है हम करेक्ट आंसर भी बताते हैं और आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को भी मिलता है। लर्निंग सेक्शन में पी डी एफ्स आप देख सकते हो और वीडियो चैनल में मोस्ट पॉपुलर वीडियोज़ आपको पता चल जाते हैं जो अक्सर डाउट्स रहते हैं रिसर्च स्कॉलर्स या सब्सक्राइबर्स के मन में, और आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो थ्रू this particular tab. इसके अलावा हम लोग फेसबुक पे भी हैं in the name of Success Classes, उसको भी आप फॉलो करते रहिए, वहाँ पे भी सारी क्विक लिंक्स आती रहती हैं और Telegram Channel भी है जहाँ पे आप डिस्कशन कर सकते हो और अपनी क्वेरी को सॉल्व कर सकते हो। चलिए आ जाते हैं टॉप हंड्रेड कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ से आप PhD कर सकते हो इंडिया के अंदर। तो हम आ जाते हैं गूगल पे और ये आपके सामने आज मैं ओपन कर रहा हूँ एक ऐसी website जिससे आपको आपकी जितनी भी क्वेरीज हैं कि कौन सी अच्छी है कौन सी बुरी है वो सारी की सारी पता चल जाएंगी। And that is N I R F ranking जो देती है M H R D, national institutional ranking framework जो कि अप्रूव करती है M H R D, government of India, उनकी जो रैंकिंग वो जारी करती हैं उसी रैंकिंग को आप ऑथराइज्ड और you know valid मान सकते हो। और उन्होंने जो रैंकिंग दी है वो बहुत you know बहुत रिलायबल और बहुत वैलिड पैरामीटर्स के ऊपर बेस्ड होती है। तो अगर आपको ये जानना है कि कौन सी PhD अच्छी है, कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी है और PhD या ये अच्छी है या वो अच्छी है, तो आप N I R F ranking को देख सकते हो। और इसमें मैं बता दूं, ये जो लिंक है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, इसमें ओवरऑल आपको पता चल जाएगा कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कौन-कौन सी कॉलेजेस हैं जिनको रैंकिंग मिली हुई है। अलग से यूनिवर्सिटी के बारे में पता चल जाएगा, engineering, management, pharmacy, college, medical, law, architecture and dental, है ना। इस पर्टिकुलर Website से आपकी जो है टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटी सामने आ जाएगी। सपोज़ मेरे को यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ देखनी है, चाहे गवर्नमेंट हो, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी हो, उनको किस तरीके से रैंकिंग की गई और कौन सी यूनिवर्सिटी सबसे अच्छी है और किसको प्रेफरेंस देनी चाहिए किसके ऊपर, तो ये आपके सामने है। इसको आप देख सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं। तो जो भी यूनिवर्सिटी आप देख रहे हो, जैसे जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी को टेंथ रैंक मिली हुई है, उससे अच्छी है आपकी सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी जिनको नाइन्थ रैंक दी हुई है, उससे अच्छी जा, जादवपुर यूनिवर्सिटी फाइव फिफ्थ रैंक उसको दी हुई है, बी एच यू को थर्ड रैंक दी हुई है। तो जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे उतनी अच्छी और इतनी you know prestigious आपकी PhD कहलाएगी कि मैंने जो है PhD इस पर्टिकुलर जो है यूनिवर्सिटी से की हुई है। ऐसे आप देख सकते हो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर हम नीचे जाएं तो आपको दिख रही होगी <clears throat> अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़, जामिया हमदर्द, यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास और अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ आपको दिख सकती है। एमिटी यूनिवर्सिटी नोएडा, ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी, इसको थर्टी सेवेंथ रैंक मिली हुई है, इसको आप देख सकते हो। पंजाब यूनिवर्सिटी को ट्वेंटी सिक्स रैंक दी हुई है, केरला यूनिवर्सिटी को ट्वेंटी थर्ड रैंक। ऐसे ऐसे नीचे जाते जाएंगे तो आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटी के बारे में भी पता चलता जाएगा। Symbiosis international forty third rank, है ना। इसके हिसाब से आप जो है देख सकते हो। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे अलग-अलग आपकी स्ट्रीम वाइज भी रैंकिंग दी हुई है, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप इसको देख लीजिए, जिस भी यूनिवर्सिटी से आप PhD करना चाहते हो, जिसकी भी वैकेंसी निकली हुई है, उसको आप देख सकते हैं टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटीज़ में है या नहीं। अगर आप सपोज़ ये आपको पता चलता है कि टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटीज़ में नहीं है वो पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी, तो उसके बावजूद भी मैंने आपको बताया है कि एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी आप चुने, प्राइवेट, सेंट्रल, स्टेट या डीम्ड यूनिवर्सिटी, तो वो भी आप वीडियो देख सकते हैं। उसमें मैंने बताया कि सपोज़ आप N I R F ranking में नहीं है कोई यूनिवर्सिटी, इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ जो है आप देख सकते हो हंड्रेड Universities की रैंकिंग दी गई है, पर आपकी यूनिवर्सिटी जो आप चाह रहे हो वो तो अगर सपोज़ इसमें नहीं है तो उसको हम चूज़ करें कि ना करें, तो आप ये जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो दी हुई है how to select a university, तो वो आप देख सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी कुछ पैरामीटर्स क्लियर हो जाएंगे, जिसके बेसिस पे आप ये, अ, वो कर सकते हैं कि आपको, अ, किस यूनिवर्सिटी का चुनाव करना है। इसके अलावा हम अगर जाते हैं, ये तो मैंने आपको ऑल ओवर यूनिवर्सिटी बता दी। इसके अलावा सपोज़ यहाँ पे दी हुई है आपको इंजीनियरिंग के बारे में आपको जानना है, आप इंजीनियरिंग के, अ, सपोज़ स्टूडेंट हैं तो, अ, या आप इंजीनियरिंग, अ, में अपनी PhD करना चाहते हैं तो आप देख सकते हो इंजीनियरिंग की यहाँ पे रैंकिंग है, आप अपने अकॉर्डिंगली देख सकते हो। अगर आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो और आप PhD करना चाहते हो, मतलब इस पर्टिकुलर, अ, रैंकिंग फ्रेमवर्क को आप जो है ऑथराइज्ड मानो और इसके बेसिस पे ही आप ये चूज़ करो कि, अ, मुझे किस, अ, यूनिवर्सिटी से PhD करनी चाहिए और कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी है, कौन सी यूनिवर्सिटी जो है नीचे है, कौन सी यूनिवर्सिटी जो है ऊपर है। इसके अलावा जो मैंने अभी आपको बताया है कि which university to choose, central state deemed to university या प्राइवेट यूनिवर्सिटी, उसका कौन-कौन से पैरामीटर्स आपको देखने चाहिए और वो पैरामीटर्स जो मैंने इस वीडियो में बताए हैं वो आपकी यूनिवर्सिटी में है या नहीं, वो बहुत मायने रखता है in order to choose a good university for your PhD program. तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जिस भी स्ट्रीम से बिलोंग करते हो आप उसको क्लिक कर सकते हो और आपके पास टॉप यूनिवर्सिटीज़ आ जाएंगी। So this was the complete video that I want to make और अ, मैंने अपने बेसिस पे कोई रैंकिंग, अ, नहीं बताई है because I am no one to give a rank to a university. So there is approval body called MHRD जो कि निकालती है NIRF, वो आप देख सकते हो और उसके बेसिस पे आप जो है अपनी यूनिवर्सिटी का चुनाव कर सकते हो और ये रिलायबल भी है और साथ ही साथ वैलिड भी है। So thank you so much for your valuable time. जो भी आप लाइक्स एंड कमेंट्स हमें देते रहते हैं उसका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर किसी और टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप हमसे, अ, जो है, अ, संपर्क कर सकते हैं टेलीग्राम के थ्रू या फिर इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में उसको लिख सकते हैं। आ, और अगर किसी को सपोज़ कोई क्वेरी आती है और मैं सपोज़ आपको जो है, अ, बहुत you know, a, long query है या बहुत ज़्यादा आपको डिस्कशन की ज़रूरत है तो उस केस में I am available at Telegram also. तो Telegram Channel की, अ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप मुझे जो है पर्सनल मैसेज करके भी अपनी क्वेरी, अ, के बारे में पूछ सकते हो। मैं आपको, अ, जितनी जल्दी हो सकेगा मैं आपको, अ, उसके सॉल्यूशन या आंसर देने की कोशिश करता हूँ। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day ahead.